हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा स्वागत करती हूं आपका आपके अपने YouTube channel The Exam Tutor में। दोस्तों, SSC CGL की previous year question की इस सीरीज़ में ये हमारी ट्वेंटियथ वीडियो है। इससे पहले 19 क्वेश्चन पेपर्स की वीडियोस मैं अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इन सारी वीडियोज़ की पीडीएफ आपको हमारे telegram channel The Exam Tutor पर मिल जाएगी। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से जाकर telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और सारी पीडीएफ्स को अवेल कर सकते हैं। सो 75 हार्ड चैलेंज की इस सीरीज़ के इसी सीक्वेंस को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं 2022 का फर्स्ट दिसंबर का शिफ्ट थर्ड का पेपर। तो चलिए बिना देरी करते हुए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पेपर की ओर, जिसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the railway system connecting Saint Petersburg to Vladivostok is. Saint Petersburg को व्लादिवोस्तोक से जोड़ने वाली Railway प्रणाली कौन सी है? तो देखिए, सेंट पीटर्सबर्ग और व्लादिवोस्तोक ये किस देश में पड़ते हैं? तो ये है रसिया में। और ट्रांस साइबेरियाई Railway, ट्रांस साइबेरियन Railway जो है ये रूस का एक प्रमुख रेल मार्ग है जो वेस्ट में स्थित सेंट पीटर्सबर्ग से पूर्व में व्लादिवोस्तोक तक जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा trans Siberian railway. Option D will be the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, as of tenth April 2022 who among the following is serving as the chief minister of Chhattisgarh. 10 अप्रैल 2022 तक निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यरत हैं? तो देखिए, जो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? तो वो है भूपेश बघेल। इन्होंने 17 दिसंबर 2018 को मुख्यमंत्री पद ग्रहण किया और इन्होंने किसके बाद किया? तो इन्होंने रमन सिंह के बाद जो है इस पद को ग्रहण किया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी, भूपेश बघेल। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the electricity amendment bill 2022 was introduced in Lok Sabha on August 8 2022. The bill amends the electricity acts established in which year? विद्युत संशोधन विधेयक 2022 8 अगस्त 2022 को लोकसभा में पेश किया गया था। विधेयक डैश में स्थापित विद्युत अधिनियम में संशोधन करता है। ये पूछा गया है कि किस विद्युत अधिनियम में ये संशोधन करता है जो 8 अगस्त 2022 को लोकसभा में पेश किया गया था। तो देखिए, विद्युत अधिनियम 2003 जो है इस अधिनियम में संशोधन करता है 8 अगस्त 2022 को लोकसभा में पेश किया गया विधेयक। अब देखिए, ये जो विद्युत अधिनियम 2003 है ये बिजली क्षेत्र को बदलने के लिए भारत की संसद का एक अधिनियम है। तो याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी 2003। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following sites is located on the hills near the Brahmaputra valley on the way to China and Myanmar? निम्नलिखित में से कौन सा स्थल चीन और म्यांमार के रास्ते में ब्रह्मपुत्र घाटी के पास की पहाड़ियों पर स्थित है? तो देखिए कौन सा स्थल चीन और म्यांमार के रास्ते में जो ब्रह्मपुत्र घाटी पड़ती है उसके पास की पहाड़ियों पर स्थित है, तो ये है दाओजली हेडिंग। स्थल का नाम क्या है? तो ये है Daojali Hading. Option D will be the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, With which of the following states is the folk dance Tarang Mel associated? लोक नृत्य तरंगमेल निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए तरंगमेल पूछा है तो तरंगमेल जो है ये गोवा से संबंधित है, गोवा में किया जाता है तरंगमेल लोक नृत्य है। अब गोवा की बात आती है तो गोवा के जो और लोक नृत्य हैं उनको देख लेते हैं। तो देखिए शिगमो, सिग्मो लोक नृत्य जो है ये किया जाता है गोवा में, शिगमो। एक किया जाता है देखनी, देखनी लोक नृत्य किया जाता है गोवा में। एक है जगोर और एक है गोम्फ, गोम्फ लोक नृत्य भी गोवा में किया जाता है। तो ये सारे आप याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि फोक डांसेस फेस्टिवल से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एसएससी में। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option A Goa. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, distance covered by the object is dash to time. वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय से कैसे संबंधित है, ये पूछा है इस क्वेश्चन में। तो देखिए वस्तु द्वारा तय की गई दूरी जो होती है, वस्तु द्वारा तय की गई दूरी जो होती है वो होती है गति गुणा समय, स्पीड इंटू टाइम होती है। तो देखिए जैसे अगर हमारा समय बढ़ेगा तो इसमें जो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी होगी वो भी बढ़ेगी, अगर इसका मान ज़्यादा होगा तो इसका भी होगा। तो ये कैसे होते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा directly proportional. Option B will be the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the family doctor programme launched on a pilot basis in the first week of September 2022। This programme was launched by which state government? Family doctor कार्यक्रम सितंबर 2022 के पहले सप्ताह में पायलट आधार पर शुरू किया गया। यह कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया था? तो देखिए फैमिली डॉक्टर प्रोग्राम जो है ये शुरू किया गया था आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following facts is not associated with PC Mahalanobis who contributed to the formulation of India's five-year plans? निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य पीसी महालनोबिस से संबंधित नहीं है जिन्होंने भारत की पंचवर्षीय योजनाओं के निर्माण में योगदान दिया था? तो देखिए पीसी महालनोबिस का पूरा नाम है प्रशांत चंद्र महालनोबिस। इन्होंने 1931 में भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना की थी, इसलिए इनको भारतीय सांख्यिकी का जनक भी कहा जाता है। और इनका जन्म हुआ था ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून 1893 में। कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था कोलकाता में, तो याद रखिएगा। अब देखिए ऑप्शंस देख लेते हैं, इस क्वेश्चन में क्या पूछा है। उन्होंने भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना की थी, तो ये बिल्कुल ठीक है। उन्होंने सांख्य पत्रिका प्रारंभ की थी, ये भी ठीक है। उन्हें भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में जाना जाता है, ये भी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि द्वितीय पंचवर्षीय योजना के में इनका एक बड़ा योगदान रहा है, इसलिए इनको भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में भी जाना जाता है। महालनोबिस का जन्म उन्नीस सौ तिरासी में कलकत्ता में हुआ था। कलकत्ता में हुआ था ये बात ठीक है, लेकिन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि अट्ठारह सौ तिरानवे में इनका जन्म हुआ था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the winter youth Olympic games 2024 will be held in. शीतकालीन युवा ओलंपिक खेल 2024 कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे? तो शीतकालीन युवा ओलंपिक खेल 2024 जो है ये गैंगवोन में आयोजित किए जाएंगे और ये कहाँ पड़ता है? तो ये है कोरिया में। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, All India Muslim League was established in 1906 at. Akhil Bharatiya Muslim League की स्थापना 1906 में कहाँ पर हुई थी? तो देखिए अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी ढाका में, और किसके द्वारा की गई थी? तो नवाब ख्वाजा सलीमुल्लाह के द्वारा जो है अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में की गई थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option A Dhaka. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a fundamental right. निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो देखिए मौलिक अधिकार जो है ये हमारे दिए हैं आर्टिकल 12 से 35 में। किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं यूएसए के संविधान से। अब इसमें पूछा है कि कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है, तो right to freedom of religion जो है ये एक मौलिक अधिकार है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन ये भी एक मौलिक अधिकार है। राइट टू इक्वालिटी जो है ये भी एक फंडामेंटल राइट है, लेकिन राइट टू वोट जो है ये एक फंडामेंटल राइट नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the Trimbakeshwar is the origin of which of the following rivers. Trimbakeshwar निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल है? तो देखिए त्र्यंबकेश्वर जो है ये एक ज्योतिर्लिंग मंदिर है, कहाँ पर स्थित है? तो ये महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है। त्र्यंबकेश्वर जो ज्योतिर्लिंग है ये महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है और वहीं पर ब्रह्मगिरी, ब्रह्मगिरी नामक जो है एक पर्वत है और वहीं से गोदावरी नदी का उद्गम होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा गोदावरी नदी। Option D will be the right answer. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who among the following was the guru of Pandit Ravishankar. निम्नलिखित में से कौन पंडित रविशंकर के गुरु थे? तो पंडित रविशंकर के गुरु थे अलाउद्दीन खान। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option D Alauddin Khan. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Match column A with column B. Column A को कॉलम बी से मिलान करना है। तो देखिए एक कॉलम में दिया है विटामिन्स और दूसरे कॉलम में दिए हैं इनके ऑल्टरनेटिव नेम। तो देखिए विटामिन ए को क्या कहा जाता है? तो विटामिन ए को कहा जाता है रेटिनोल। विटामिन बी ट्वेल्व को कहा जाता है साइनोकोबाल्मिन या कोबाल्मिन। विटामिन सी को कहा जाता है एस्कॉर्बिक एसिड और विटामिन डी को कहा जाता है अर्गोकैल्सीफेरोल। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा बी सी ए डी। तो option D will be the right answer. इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in A I B A boxing junior boys and girls competitions the bout must consist of each round of dash minutes. A I B A boxing junior लड़कों और लड़कियों की प्रतियोगिताओं में मुकाबले में प्रत्येक राउंड कितने मिनट का होता है? तो देखिए ये होता है दो मिनट का। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा दो minute, option D. A I B A की फुल, फुल फॉर्म क्या होती है? तो देखिए amateur, amateur international, international boxing association इसकी फुल फॉर्म होती है। तो याद रखिएगा एमेटियर इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन इसको कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन डी दो मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following river rises in the Indian Himalayan. निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारतीय हिमालय से निकलती है? तो देखिए यमुना नदी जो है ये हिमालय से निकलती है। यमुनोत्री नामक स्थान से, यमुनोत्री नामक स्थान से जो है यमुना नदी निकलती है और ये गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है और प्रयागराज में जो है ये गंगा नदी से मिलती है। इसकी कुछ सहायक नदियां हैं वो देख लेते हैं, जैसे चंबल नदी जो है ये यमुना नदी की सहायक नदी है, सेंगर, सेंगर जो है ये यमुना नदी की सहायक नदी है, बेतवा और केन जो है ये कुछ सहायक नदियां हैं यमुना नदी की। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन बी यमुना नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following town was built by the ruler Vijayalaya in Kaveri delta. निम्नलिखित में से किस शहर का निर्माण कावेरी डेल्टा में शासक विजयालय ने करवाया था? तो देखिए कावेरी डेल्टा में जो है विजयालय ने किस शहर का निर्माण करवाया था? तो ये करवाया था तंजावुर का। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option D Thanjavur. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the first complete census taken in India is in the year. Bharat में पहली पूर्ण जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए भारत में पहली पूर्ण जनगणना जो है अट्ठारह सौ इक्यासी में हुई थी लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में। किसके कार्यकाल में? तो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में।
जो है पहली पूर्ण जनगणना हुई थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not the function of the central bank of the country. निम्नलिखित में से कौन सा देश के केंद्रीय बैंक का कार्य नहीं है? अब केंद्रीय बैंक पूछा है तो केंद्रीय बैंक किसको कहा जाता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को केंद्रीय बैंक कहा जाता है देश का। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1 अप्रैल 1935 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। और देखिए इसमें पूछा है कि केंद्रीय बैंक का कार्य कौन सा नहीं है, तो यह जनता से जो है ये जमा स्वीकार करता है, ये बिल्कुल गलत है। It accepts deposits from the public. तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the Rann Utsav is organised in which of the following states of India to promote tourism. पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में रण उत्सव का आयोजन किया जाता है? तो देखिए पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए रण उत्सव का आयोजन किया जाता है गुजरात राज्य में। कहाँ पर किया जाता है? गुजरात राज्य में। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following states has got first of its kind state level bird atlas in India. निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस मिला है? तो देखिए एटलस नाम का पक्षी कहाँ पर मिला है? तो ये मिला है केरल राज्य में। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option A Kerala. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, identify the correct statement about inertia. जड़त्व के बारे में सही कथन पहचाने। तो देखिए जड़त्व जो है ना, जड़त्व डिपेंड करता है मास पे या द्रव्यमान पे, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है द्रव्यमान के। तो जितना ज़्यादा अधिक द्रव्यमान होगा उतना ही ज़्यादा जो है हमारा जड़त्व होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा जितना अधिक द्रव्यमान उतना अधिक जड़त्व, greater the mass greater the inertia. Option A will be the right answer. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the Anant Raj Sagar tank was built by the dash rulers. Anant Raj Sagar tank का निर्माण किस शासकों द्वारा करवाया गया था? तो देखिए विजयनगर के शासकों द्वारा जो है अनंत राज सागर टैंक का निर्माण करवाया गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option A Vijayanagar. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who among the following choreographers from Bollywood was a three-time national award winner in 2003, 2007 and 2009? He or she worked in many Hindi movies including Sanjay Leela Bhansali's movie Devdas. Bollywood के निम्नलिखित कोरियोग्राफरों में से कौन 2003, 2007 और 2009 में तीन बार राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता था? उन्होंने संजय लीला भंसाली की फिल्म देवदास सहित कई हिंदी फिल्मों में काम किया है। तो देखिए सरोज खान जो थी, सरोज खान का देहांत हो गया था जुलाई 2020 में, और इन्हें तीन बार राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया है। कब? तो 2003 में जो है इनको नवाजा गया था देवदास फिल्म के लिए। 2006 में इनको नवाजा गया था श्रृंगारम, ये एक तमिल फिल्म थी श्रृंगारम के लिए। और 2008 में जो है इनको जब वी मेट फिल्म के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा option B Saroj Khan. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in what form is the energy derived from the food that we eat is stored in our body. जो हम भोजन खाते हैं उससे प्राप्त ऊर्जा हमारे शरीर में किस रूप में संग्रहित होती है? तो देखिए, जो हम खाना खाते हैं उससे जो हमें एनर्जी मिलती है वो किस रूप में होती है? वो होती है ग्लूकोज की फॉर्म में, ग्लूकोज की फॉर्म में। और इसको कन्वर्ट किया जाता है ग्लाइकोजन में, ग्लाइकोजन में। और ये जो प्रोसेस है ये कहाँ पर होती है? तो ये होती है लीवर में। और इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? तो इस प्रोसेस को कहा जाता है ग्लाइकोजेनेसिस। क्या कहा जाता है? ग्लाइकोजेनेसिस। और जो ये ग्लाइकोजन है ये हमारे लीवर और मसल्स में स्टोर कर लिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ग्लाइकोजन। जो हमारे शरीर में ऊर्जा होती है वो किस रूप में संग्रहित होती है? तो वो होती है ग्लाइकोजन में। Option C will be the right answer. So friends, ये हमारे 25 क्वेश्चंस यहीं कंप्लीट होते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन पेपर के साथ। तब तक के लिए wish you all the best, take care, thank you.